देश में राजमार्ग बनाने वाली सरकार की कंपनी NHAI पर कर्ज का बोझ लगातार बढ़ता जा रहा है और अनुमान है कि अगले पाँच वर्षों के दौरान कंपनी की तरफ से कर्ज की किस्त चुकाने की रकम दोगुनी हो सकती है। वित्त वर्ष 2022-23 के अंत तक NHAI पर 3.43 लाख करोड़ रुपए का कर्ज था। कंपनी ने करीब 33 हजार करोड़ रुपए का कर्ज का भुगतान किया। अनुमान है कि 2027-28 तक, यानी वित्त वर्ष 2028 जो होगा, तब तक कंपनी का सालाना बासठ हजार करोड़ रुपए खर्च होंगे केवल किस्त चुकाने पे। हालांकि तब तक टोल से भी कुछ कलेक्शन बढ़ेगा, इसका भी उम्मीद है, इसका भी अनुमान है। सर, कर्ज इतनी तेजी से क्यों बढ़ता जा रहा है?
NHAI का किस्सा हम आपको सुना चुके हैं। NHAI का पूरा का पूरा रोड डेवलपमेंट मॉडल इस सरकारी डेवलपर को या सरकार देश के सबसे बड़े डेवलपर को उसने ले जाकर गहरे गहरे कर्ज के जाल में फंसा दिया है और उस कर्ज से जाल से उबरने की कोशिश में सरकार ने पिछले दो साल से NHAI को बाजार से कर्ज लेने से रोक रखा है। ध्यान रखना जरूरी शुभम कि पिछले दो साल से NHAI ने कोई नया कर्ज नहीं लिया, ये वही पुराना कर्ज है जिसकी देनदारी बढ़ती चली जा रही। इसमें भारतमाला प्रोजेक्ट भी आया जो NHAI को दिया गया सड़कें बनाने के लिए, उसका कर्ज भी शामिल है। फिलहाल NHAI की परिस्थिति यह है कि उसका टोल कलेक्शन उसके कर्ज पर ब्याज चुकाने भर के लिए पर्याप्त है, बल्कि उतना भी पर्याप्त नहीं है और इसलिए NHAI को अपनी बनाई हुई सड़कें गिरवी रखकर बेचकर, जो बनी हुई सड़कें या बनाती हुई सड़कें उन्हें बेचकर गिरवी रखकर पैसा जुटाना पड़ रहा है। NHAI की वित्तीय स्थिति को लेकर लेकर जिस तरीके की खबरें आ रही हैं काफ़ी चिंताजनक है।